नमस्कार दोस्तों, आप पढ़ रहे हैं कक्षा ग्यारहवीं NCERT English, जिसमें आज हम पढ़ेंगे Hornbill book का लेसन थ्री। तो देखिए लेसन थ्री के सात इंपॉर्टेंट question answer तो हम पढ़ चुके हैं, लेकिन अब हम क्वेश्चन बैंक के हिसाब से पांच और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले आठवां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये करेंगे, उसके बाद नौवां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये करेंगे, अगला दसवां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये करेंगे, ग्यारहवां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये करेंगे और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बारहवां होगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, ये करेंगे। तो ये पांचों क्वेश्चन ध्यान से समझना। तो देखिए आठवां question, what is the cemetery. देखिए सीमेट्री का मतलब होता है कब्रिस्तान। ऑफ तुत, जो यहाँ तुत है, राजा तुत की बात हो रही है, तो उनका कब्रिस्तान कॉल्ड यानी कहलाता है और व्हाट यानी क्या। तो यहाँ राजा तुत का कब्रिस्तान क्या कहलाता है। तो देखिए क्वेश्चन क्या है कि तुत के कब्रिस्तान को क्या कहा जाता है। तो देखिए चैप्टर में बताया गया है कि राजा तुत को उनके विश्राम स्थल से प्राचीन मिस्र के एक कब्रिस्तान में ले जाया जाता है और उस कब्रिस्तान का नाम रखा गया है राजाओं की घाटी। तो देखिए आंसर बताया गया है कि राजा तुत को राजाओं की घाटी के रूप में जाने गए प्राचीन मिस्र के कब्रिस्तान में उनके विश्राम स्थल से ले जाया गया। तो यहाँ पे ये बताया गया है कि राजा तुत जो थे उनको उनके विश्राम स्थल से कहाँ ले जाते हैं, प्राचीन मिस्र के कब्रिस्तान में ले जाते हैं, जिसे राजाओं की घाटी के रूप में जाना जाता है। अब देखिए आंसर तो सरल है, बस हमें इस लाइन को ट्रांसलेट करना पड़ेगा। तो ट्रांसलेशन से पहले देख लेते हैं कौन कौन से मीनिंग यहाँ पे कठिन है। तो देखिए सबसे पहले यदि हम देखें राजा तुत को क्या लिखेंगे हम, किंग तुत लिखेंगे। और फिर राजाओं को क्या कहते हैं, किंग्स कहते हैं। ऑफ यानी की होता है और घाटी को वैली कहा जाता है। तो ध्यान रखना पहला शब्द हो गया वैली, तो पहला शब्द हो गया वैली। वैली का मतलब होता है घाटी और एज यानी के रूप में, और जाने गए, जाने गए या फिर जानना, देखिए नो होता है, नो का थर्ड फॉर्म होता है नॉन, तो ध्यान रखना नॉन का मतलब जाने गए। और प्राचीन के लिए आपको पता होगा एंशिएंट कहा जाता है, तो एंशिएंट ये तो वर्ड आपको पता होगा, तो एंशिएंट हो जाएगा। और फिर देखिए मिस्र को क्या कहा जाता है आपको पता होगा, इजिप्ट कहा जाता है। तो इजिप्ट का मतलब होता है मिस्र, लेकिन यहाँ इजिप्शियन यदि हम देखें तो इजिप्शियन होता है मिस्र का।
तो मिस्र का के लिए क्या लिखेंगे? इजिप्शियन लिखेंगे। जैसे इंडिया यानी भारत होता है, लेकिन इंडियन यानी भारत का कोई नागरिक होता है। वैसे यहाँ पे भी आप ध्यान रखेंगे, इजिप्शियन का मतलब है मिस्र का, और फिर कब्रिस्तान को सीमेट्री कहा जाता है, और इन यानी हो जाएगा में, और फिर उनके उनके यानी हिज हो जाएगा, और रेस्टिंग प्लेस का मतलब होता है विश्राम स्थल, प्लेस कहते हैं स्थल को, और फिर रेस्टिंग यानी जहां पे हम रेस्ट करते हैं, विश्राम करते हैं, तो रेस्टिंग प्लेस हो जाएगा, और फिर से के लिए होता है फ्रॉम, और फिर ले जाया गया। देखिए ले जाना होता है टेक, आपको पता होगा टेक का थर्ड फॉर्म होता है टेकन, तो टेकन यानी ले जाया गया, पैसिव वॉइस बनाएंगे तो हमें थर्ड फॉर्म लगाना पड़ेगा। तो कितने वर्ड कठिन है देखिए, नोन तो आपको पहले से पता है, टेकन भी पता है, एंशिएंट भी पता है, बस इजिप्शियन एक शब्द हो गया यानी मिस्र का, और वैली यानी कि घाटी हो गया, बाकी तो सभी वर्ड आपको पता है। तो देख लेते हैं फिर आंसर क्या बनेगा। तो देखिए सबसे पहले तो राजा तुत को उनके विश्राम स्थल से ले जाया गया, पास्ट सिंपल का पैसिव वॉइस है, जो कि आप कैसे बनाएंगे, वाज वर सहायक क्रिया में से वाज लगाएंगे क्योंकि राजा तुत एक वचन है, और फिर लगाएंगे थर्ड फॉर्म। तो सबसे पहले किंग तुत लिखेंगे यानी राजा तुत को वाज सहायक क्रिया लगा के टेकन यानी ले जाया गया, थर्ड फॉर्म, वाज के बाद थर्ड फॉर्म क्योंकि पैसिव वॉइस है, टेकन यानी ले जाया गया, फ्रॉम यानी से, और फिर उनके विश्राम स्थल को क्या कह रहे हैं हम, हिज यानी उनके रेस्टिंग प्लेस यानी कि विश्राम स्थल हो जाएगा, तो हिज रेस्टिंग प्लेस। और फिर कहाँ ले गए हैं, इन यानी कि में, और फिर प्राचीन मिस्र के कब्रिस्तान में ले गए हैं, तो एंशिएंट, द एंशिएंट, और फिर इजिप्शियन सीमेट्री। तो ये वर्ड अच्छे से लिखना कि द एंशिएंट यानी प्राचीन, और मिस्र का यानी इजिप्शियन हो जाएगा, और सीमेट्री यानी कि कब्रिस्तान, जो कि नॉन यानी जाना जाता है एज यानी के रूप में, और फिर घाटी को द वैली, घाटी ऑफ द किंग्स यानी राजाओं की, ऑफ द किंग्स यानी राजाओं की। तो देखिए सबसे पहले किंग तुत यानी राजा तुत को वह सहायक क्रिया टेकन यानी ले जाया गया, फ्रॉम यानी से, हिज रेस्टिंग प्लेस से, in the ancient Egyptian cemetery और known as the valley of the kings हो जाएगा। एक बार पूरा आंसर रिपीट कर लेते हैं। तो king Tut was taken from his resting place in the ancient Egyptian cemetery known as the valley of the kings. तो देखिए इस प्रकार से हमारा आंसर बन जाएगा, और ये सरल सा आंसर है, सब लोगों से बन जाना चाहिए। देखिए ये क्वेश्चन जो है प्रश्न बैंक का है, आ भी सकता है, जरूरी नहीं है, लेकिन क्वेश्चन बैंक के जो क्वेश्चन है जो जो छोटे छोटे हैं उनको हम करते चल रहे हैं, तो ये क्वेश्चन सभी लोगों से बन जाना चाहिए।
इसके बाद देखिए नौवा क्वेश्चन, हु सेड, किसने कहा। देखिए इन्वर्टेड कोमा के अंदर ये वाक्य लिखा है, अब हमें बताना है ये बात किसने कही है कि the mummy is in very bad condition. के जो ममी है, ममी यानी सब होता है, जो यहाँ पे किंग तुत का सब है, डेड बॉडी है, उसे ममी कहा जाता है। और वो ममी क्या है, वेरी बैड कंडीशन यानी बहुत खराब स्थिति में, because of what, because of यानी के कारण जो कार्टर ने किया इन द 1920, और देखिए नीचे छोटा सा एस लिखा है, इसका मतलब है 1920 के दशक में। तो देखिए यहाँ पे किसने कहा कि ममी की बहुत खराब हालत है, क्यों है? क्योंकि कार्टर ने जो किया है 1920 के दशक में उसके कारण। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, किसने कहा था ये बात कि 1920 के दशक में कार्टर ने जो किया उसके कारण ममी बहुत खराब स्थिति में है। तो अब हमें सीधा सा ये बताना है कि ये लाइन किसने कही थी। तो देखिए इस चैप्टर में बताया गया है कि मिस्र के एक सेक्रेटरी जनरल थे जिनका नाम था जही हवास। उन्होंने निरीक्षण किया और निरीक्षण में एक ही बात कही थी कि 1920 के दशक में कार्टर ने जो किया उसके कारण ममी बहुत खराब स्थिति में है। तो केवल आपको एक शब्द याद रखना है, जही हवास। तो फिर हम आंसर क्या लिखेंगे कि जही हवास ने कहा था और क्या कहा था, ये पूरी लाइन जो क्वेश्चन में दी गई है वही की वही लिख देनी है आपको। तो बस यहाँ पे केवल एक शब्द आपको लिखना है, जही हवास। तो हु के स्थान पे ध्यान रखना, हु के स्थान पे जही हवास लिख देंगे और फिर सेड से लगा के लास्ट तक पूरा क्वेश्चन का आपको लिख देना होगा। तो देखिए इस प्रकार से हमारा आंसर बन जाएगा। तो हमने क्या किया, केवल हु के स्थान पे जही हवास लिखा और फिर सेड बिल्कुल वैसे ही लिखना आपको, फिर जो इन्वर्टेड कोमा के अंदर है वो लाइन भी बिल्कुल वैसी की वैसी लिख देनी है। तो केवल एक शब्द जही हवास बस लिखना आपको हु के स्थान पे, बाकी सेम लिख देना। तो ये आंसर सब लोगों से आसानी से बन जाना चाहिए। इसके बाद देखिए अगला दसवां क्वेश्चन है, हु इज ओसिरिस। ओसिरिस कौन है? तो देखिए क्वेश्चन क्या है, ओसिरिस कौन है? तो देखिए मिस्र देश में ओसिरिस जो थे, आफ्टर लाइफ जो होती है, मतलब मृत्यु के बाद का जो जीवन होता है, तब के भगवानों को ओसिरिस नाम दिया गया है। तो देखिए आंसर बताया गया कि ओसिरिस कौन है, आफ्टर लाइफ के देवता हैं। आफ्टर लाइफ आप समझते हैं जो हमारी लाइफ है इसके बाद जो होगा, मृत्यु के बाद जो लाइफ होती है उसे आफ्टर लाइफ कहा जाता है। उसके देवता कौन है, ओसिरिस हैं। तो बहुत सरल सा आंसर होगा कि ओसिरिस यहाँ पे सब्जेक्ट हो जाएगा, फिर इज सहायक क्रिया हो जाएगी ओसिरिस इज, और फिर द गॉड, फिर ऑफ, और फिर हो जाएगा आफ्टर लाइफ।
सबसे पहले ओसिरिस लिखना होगा, फिर इज सहायक क्रिया, फिर द गॉड, फिर ऑफ, फिर आफ्टर लाइफ लिख देंगे। तो देखिए इस प्रकार से आंसर बन जाएगा कि Osiris is the god of after life. तो ये आंसर भी सब लोगों से आसानी से बन जाना चाहिए। इसके बाद अगला ग्यारहवा question, when did Tut die. यहाँ पे जो किंग तुत हैं उनकी मृत्यु कब हुई ये पूछा गया है। और when was his mummy discovered, उनकी ममी को कब डिस्कवर किया गया। डिस्कवर करना यानी खोजना। तो यहाँ पे राजा जो तुत हैं उनकी मृत्यु कब हुई और उनकी ममी को कब खोजा गया। तो देखिए क्वेश्चन क्या है कि जो राजा तुत हैं उनकी मृत्यु कब हुई और उनकी ममी को कब खोजा गया। तो देखिए चैप्टर में बताया गया है कि राजा तुत की मृत्यु कैसे हुई इसके बारे में तो किसी को नहीं पता है, लेकिन जब उनका सीटी स्कैन किया गया, बहुत सारा परीक्षण किया गया, तब जाके अंदाजा लगाया गया था 2005 में कि इनकी मृत्यु लगभग 3300 वर्ष पहले हुई होगी, मतलब 1323 बीसीई में हुई होगी। और उनकी मम्मी को 1922 में सबसे पहले हॉवर्ड कार्टर नाम के एक व्यक्ति ने खोजा था। तो देखिए आंसर फिर क्या बताया गया है कि राजा तुत की मृत्यु 3300 वर्ष से भी पहले और फिर 1323 बीसीई में हुई। उनकी मम्मी को हावर्ड कार्टर के द्वारा 1922 में खोजा गया। तो देखिए आंसर बहुत सरल है। सबसे पहले हम देख लेते हैं, दो लाइन का आंसर है, कौन कौन से मीनिंग कठिन है ये देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले तो हम लिखेंगे राजा तुत यानी किंग तुत लिखेंगे, और की मृत्यु हुई। देखिए मृत्यु होना को डाई कहते हैं, डाई का सेकंड फॉर्म पास्ट सिंपल है, डाइड लिख देंगे। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे 3300 वर्ष यानी कि 3300 ईयर्स लिखेंगे, और एगो यानी होता है पहले, लेकिन यहाँ पे देखिए से भी पहले, और से भी के लिए मोर देन कहा जाता है, और मोर देन हमेशा पहले लगता है, मोर देन पहले लगाएँगे, फिर लिखेंगे हम 3300 ईयर्स एगो। तो ध्यान रखना यहाँ पे, और कोष्टक में यही का यही लिख देंगे। फिर देखिए उनकी मम्मी को हावर्ड कार्टर के द्वारा 1922 में खोजा गया। क्वेश्चन में सभी वर्ड हैं, his mummy यानी उनकी मम्मी को, और फिर ये नाम है, और वाई यानी के द्वारा, फिर इन लगा के 1922 लिखेंगे, खोजा गया यानी डिस्कवर करना। सभी वर्ड क्वेश्चन में बस यहाँ पे मोर देन आप याद रखेंगे, और इस मोर देन को हमेशा टाइम से पहले लिखना पड़ता है, इतना ध्यान रखना। तो देखिए सबसे पहले तो हो जाएगा हमारा सब्जेक्ट किंग तुत हो जाएगा। फिर इसके बाद देखिए उनकी मृत्यु हुई, सेकंड फॉर्म में लिखना है तो डाई, डाई का सेकंड फॉर्म होता है डाइड, तो यहाँ पे लिख देंगे डाइड यानी उनकी मृत्यु हुई। फिर मोर देन पहले लग जाएगा, तो यहाँ पे ध्यान रखना जब मोर देन पहले लगेगा तो मोर देन फिर 3300 ईयर्स और फिर लिखेंगे एगो लिख देंगे। तो इस प्रकार से बनाएँगे और कोष्टक में जो लिखा है 1323 बीसीई में तो यही का यही आपको लिख देना है। तो यहाँ पे किंग तुत, फिर डाइड लिखेंगे, फिर यहाँ मोर देन लगा के तैतीस सौ ईयर्स एगो लिख देंगे और कोष्टक में यही लिख देंगे। फिर आगे देखिए his mummy यानी उनकी मम्मी को, और फिर देखिए यहाँ पे बात सहायक क्रिया लगी है, यहाँ भी हम लगा देते हैं क्योंकि पैसे वाइज है पास्ट सिंपल का। तो his mummy और बाद सहायक क्रिया, फिर डिस्कवर्ड यानी कि खोजा गया, फिर इन लगा के लिख देते हैं 1922 में खोजा गया, बाय यानी के द्वारा, और किसके द्वारा, हावर्ड कार्टर के द्वारा। तो यहाँ पे his mummy बाद सहायक क्रिया डिस्कवर्ड किया गया इन लगा के 1922 में बाय के द्वारा, किसके द्वारा, हावर्ड कार्टर के द्वारा। एक बार पूरा आंसर रिपीट कर लेते हैं। तो यहाँ पे किंग तुत डाइड, उनकी मृत्यु हुई, मोर देन आगे लगाया जाता है, ध्यान रखना, मोर देन 3300 ईयर्स एगो और कोष्टक में 1323 बीसीई। और फिर यहाँ पे his mummy was सहायक क्रिया डिस्कवर्ड इन लगा के 1922 बाय हावर्ड कार्टर। तो देखिए इस प्रकार से आंसर बन जाएगा और ये आंसर बहुत आसान है, सब लोगों से बन जाना चाहिए। इसके बाद देखिए अगला बारहवां क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, when was the mummy examined. देखिए एग्जामिन करना आप जानते ही हैं, जांच पड़ताल करना, परीक्षण करना कहलाता है। तो ममी का कब परीक्षण किया गया, एक्सरे में, बाय यानी के द्वारा, द एनाटॉमी प्रोफेसर यानी एक शरीर रचना विज्ञान के प्रोफेसर थे, उनके द्वारा एक्सरे में परीक्षण किया गया। कब किया गया ये हमें बताना है। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, एक एनाटॉमी प्रोफेसर थे, उनके द्वारा एक्सरे में ममी का परीक्षण किया गया था। अब वो परीक्षण कब किया गया था ये हमें बताना है। तो देखिए चैप्टर में बताया गया है कि 1968 में एक शरीर रचना शास्त्र के प्रोफेसर थे जिनने क्या किया था, ममी का एक्सरा लिया था और एक्सरा लेने के बाद उनने एक चौंकाने वाला खुलासा किया था। उन्होंने कहा था कि जो राजा तुत हैं उनकी जो बॉडी है, उनकी छाती की जो हड्डियाँ हैं, जो सीने की हड्डियाँ हैं वो गायब हैं और सामने की पसलियाँ भी गायब हैं। तो देखिए आंसर बताया गया है 1968 में एक एनाटॉमी प्रोफेसर थे, उनने ममी का एक्सरे किया था। उन्होंने एक चौंकाने वाले तथ्य को उजागर किया कि तुत की जो ब्रेस्ट बोन है, ब्रेस्ट बोन यानी छाती की हड्डी कहलाती है, और सामने की पसलियाँ उस रेजिन के नीचे से गायब हो गई थी, जो रेजिन एक मोटी घनी परत के साथ उसकी छाती को ढकती थी। देखिए रेजिन जो होती है राल कहलाती है, राल यानी गोंद होती है एक प्रकार की। तो उससे क्या किया गया था, जो राजा तुत थी उसकी बॉडी पे पूरी गोंद जो है बिछा दी गई थी, तो एक मोटी परत बिछा दी गई थी। तो देखिए अब आंसर हमारा चार लाइन का है, तो देख लेते हैं कौन कौन से मीनिंग कठिन है।
पहली लाइन से देखते हैं। देखिए इन लगा के हम लिखेंगे उन्नीस सौ अड़सठ। उन्नीस सौ अड़सठ में एक एनाटॉमी प्रोफेसर, देखिए एनाटॉमी प्रोफेसर ये लिखा है, बस एक के लिए हमें आर्टिकल लिखना होगा, एन आर्टिकल लिखेंगे और फिर एनाटॉमी प्रोफेसर, और फिर उनने क्या किया, मम्मी का एक्सरे किया है। तो देखिए किसी का एक्सरे करना, तो यहाँ पे एक्सरे खुद एक क्रिया है, ध्यान रखना। एक्सरे का सेकंड फॉर्म होता है एक्सरेड, मतलब R A Y E D और जोड़ देंगे तो एक्सरेड हो जाएगा। और किसका किया है, the mummy यानी कि मम्मी का किया है। तो यहाँ पे इन लगा के उन्नीस सौ अड़सठ और एन एनाटॉमी प्रोफेसर हो जाएगा, फिर the mummy यानी मम्मी का, और किसी भी चीज का एक्सरे करना जो क्रिया है वो एक्सरे खुद है, एक्सरेड सेकंड फॉर्म हो जाएगा। उन्होंने, उन्होंने मतलब जो प्रोफेसर हैं उनकी बात हो रही है, तो हम कहेंगे फिर ही उन्होंने एक चौंकाने वाले तथ्य को, तथ्य को फैक्ट कहा जाता है, ये तो आपको पता होगा। अब देखिए चौंकाने वाला, इसके लिए जो वर्ड है स्टार्टलिंग, ध्यान रखना स्टार्टलिंग का मतलब है चौंका देने वाला, तो यहाँ पे स्टार्टलिंग हो जाएगा पहला शब्द हमारा। और उजागर करना या प्रकट करना आपको पता है रिवील होता है, तो रिवील करना यानी खुलासा करना या फिर प्रकट करना होता है। और रिवील का सेकंड फॉर्म देखें तो रिवील्ड हो जाएगा। तो देखिए रिवील होता है उजागर करना या प्रकट करना, सेकंड फॉर्म हमें लिखना पड़ेगा पास्ट सिंपल में, तो रिवील्ड हो जाएगा। और स्टार्टलिंग यानी चौंका देने वाला, और फैक्ट यानी होता है तथ्य, ये तो आपको पता होगा। फिर आगे देखते हैं ब्रेस्ट बोन, english शब्द लिखा है यानी छाती की हड्डी कहा जाता है हिंदी में, तो यहाँ ब्रेस्ट बोन हो जाएगा। और फिर फ्रंट यानी सामने की, और पसलियों को क्या कहा जाता है, रिब्स कहा जाता है, ये तो आपको पता होगा, रिब्स यानी पसलियां होती हैं, तो फ्रंट रिब्स हो जाएगा सामने की पसलियां। और फिर the resin, देखिए रेजिन हमने english शब्द ही लिखा है, हिंदी में राल होता है यानी एक प्रकार की गोंद होती है, तो यहाँ पे the resin हो जाएगा। अब देखिए के नीचे, तो के नीचे को यहाँ पे जो शब्द लिखा गया है विनीत, ध्यान रखेंगे आप, विनीत का मतलब होता है के नीचे, तो ध्यान रखना विनीत का मतलब के नीचे। और मिसिंग यानी गायब, ये तो आपको पता होगा मिसिंग का मतलब होता है गायब। फिर आगे देखिए जो के लिए यदि हम देखें तो जो के लिए हम कह सकते हैं दैट। और फिर देखिए एक मोटी, अब मोटी या घनी एक ही बात है, हम एक ही वर्ड को समझाने के लिए लिखा है, तो यहाँ पे थिक मतलब आपको पता होगा T H I C के थिक यानी होता है मोटा या फिर घना, तो थिक होता है। और लेयर यानी परत होती है, विथ यानी के साथ होता है, और चेस्ट यानी छाती होती है, और कवर यानी ढकना होता है। और उसकी मतलब यहाँ पे हिज हो जाएगा, क्योंकि किंग Tut की बात हो रही है यहाँ पे, तो his chest हो जाएगा, उसकी छाती को कवर्ड हो जाएगा सेकंड फॉर्म यानी ढकता था। और फिर his chest यानी उसकी छाती को विथ यानी के साथ, और फिर थिक यानी एक मोटी और लेयर यानी हो जाएगा परत, और दैट यानी हो जाएगा जो। तो देखिए ज्यादा कठिन मीनिंग बिल्कुल भी नहीं है।
बहुत सरल सरल मीनिंग है, बस यहाँ पे एक हो जाएगा स्टार्टलिंग यानी चौंका देने वाला, और रिवील्ड यानी प्रकट करना हो जाएगा, और रिब्स यानी पसलियां होती हैं, फ्रंट यानी सामने की, और फिर मिसिंग यानी कि गायब होता है, और विनीथ यानी के नीचे। तो देखिए पहली लाइन देखें तो इन लगा के 1968 और फिर एन एनाटॉमी प्रोफेसर जो थे उनने एक्सरा किया, यानी कि एक्सरेड सेकंड फॉर्म लिखेंगे तो एक्सरे और ईडी जोड़ के, और किसका एक्सरे किया है, the mummy यानी कि ममी का। तो यहाँ पे इन लगा के 1968 एन एनाटॉमी प्रोफेसर ने एक्सरेड किया the mummy यानी कि ममी का। फिर आगे देखिए उन्होंने यानी कि ही उन्होंने, और फिर रिवील्ड यानी कि उजागर किया, और फिर आ स्टार्टलिंग फैक्ट यानी कि एक चौंका देने वाले तथ्य को आ स्टार्टलिंग फैक्ट हो जाएगा। और फिर आगे देखिए तुत और की यानी कि हो जाएगा अपोस्ट्राफी एस, तो यहाँ पे तुत फिर अपोस्ट्राफी एस फिर ब्रेस्ट बोन लिखेंगे, फिर एंड और फ्रंट यानी सामने की रिब्स यानी कि पसलियां। तो देखिए ये पूरा वर्ड, तो यहाँ Tut apostrophe S breast bone and front ribs सामने की पसलियां। और फिर यहाँ पे देखिए वाज वर में से वर सहायक क्रिया लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पे बहुवचन लिखा है ना पसलियां, तो वर सहायक क्रिया। और फिर मिसिंग यानी कि गायब थी, मिसिंग यानी कि गायब थी, और फिर विनीथ यानी के नीचे the resin यानी उस रेजिन के नीचे दैट यानी कि जो, दैट यानी जो कवर्ड यानी ढकता था, सेकेंड फॉर्म पास्ट सिंपल है तो कवर्ड यानी ढकता था, his chest यानी उसकी छाती को, विथ यानी के साथ, और फिर आ थिक लेयर यानी कि एक मोटी परत, तो आ थिक लेयर यानी एक मोटी परत। तो यहाँ पे दैट यानी जो कवर्ड ढकता था, his chest उसकी छाती को, विथ के साथ, आ थिक लेयर यानी कि एक मोटी परत के साथ। तो देखिए एक बार पूरा आंसर रिपीट कर लेते हैं। इन 1968 एन एनाटॉमी प्रोफेसर ने एक्सरेड किया the mummy यानी ममी का ही, उन्होंने रिवील्ड किया आ स्टार्टलिंग फैक्ट, और फिर Tut apostrophe S breast bone and front ribs वर सहायक क्रिया missing beneath the resin that covered his chest with a thick layer. तो देखिए इस प्रकार से हमारा आंसर बन जाएगा, और ये आंसर भी ज्यादा कठिन नहीं है, बस एक ही बार प्रैक्टिस करोगे आराम से बन जाएगा। तो आज हमने क्वेश्चन बैंक के पांच इंपॉर्टेंट question answer सीखे। देखिए बहुत छोटे छोटे हैं, इस वजह से हम क्वेश्चन बैंक के लगभग पूरे क्वेश्चन करा देंगे इस चैप्टर के। पांच और शायद बचे होंगे जो कि हम आगे के वीडियो में कर देंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।